च्छतरपुर के और चारोड थाना छेतर के ग्राम केडी में साहू और कुश्वाहा परिवार के बीच मामुली सी बात पर शुरू हुआ बिवाद संगहर्श में तबदील हो गया मारपीट में साहू परिवार की एक महिला सहे तीन लोग घायल हुए हैं जिन्हें च्छतरपुर के जिला स्पताल में भरती कराया गया है साथ ही ठाने में रिपोर्ट भी दर्च कराई गई है केणी निवासी तीस वर्षे भूरा साहू ने बताया कि शनिवार की सुबह करीब साथ बजे उसके पिता ब्रंदावन साहू घर के दरवाजे पर बैठी थे तब ही पडोस में रहने वाला जम्मू कुश्वाहा अपनी टर्च ढूनते हुए वहां आया और ब्रंदावन से टर्च के बारे में पूछने लगा जब ब्रंदावन ने जानकारी ना होने की बात कही तो जम्मू ने गाली गलोच शुरू कर दी इसी बीच भूरा साहू भी मौके पर पहुँच गया जब उसने गाली गलोच का विरोध किया तो जम्मू कुश्वाहा ने अपने परिवार के गोविंद, नंदू, राजाराम, गुली और ब्रिजलाल के साथ मिलकर लाठी डंडों से मारपीट शुरू कर दी मारपीट में भूरा साहू, उसके पिता ब्रिंदावन साहू और उसकी पतनी राम देवी साहू को चोटे आई हैं घटना के बाद तीनों गायल ठाने पहुँचे जहां शिकायत करने के बाद तीनों को जिलास्पताल लाए गया फिलहाल तीनों गायलों का जिलास्पताल में इलाज किया जा रहा है, वहाँ पुलिस ने शिकायत लेकर घटना की जाँच शुरू कर दी है अनना ने काई के लाइट तो निंग उठाई गे और हम आई सु भी आई सु दूजाने मारन लागी फिर हमने बचासु हमां यह मारन लागी फिर क्या नाम है उनलों का जमू और है सु लरकां को का नाम है जमू बेजलाल गोवेंद और नंदू